हेलो जी हेलो एबरीबन गुड मॉनिंग रादे रादे जैश्री रादे कैसे हैं सब तो हम उमीद करते हैं सब अच्छे होंगे खोश होंगे वेलकम माई यूट्यूब चैनल तो आप सभी का मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है और मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब जलू कर लिजेगा और वीडियो को पूरा देखेगा और चैनल को सब्सक्राइब जलू कर लिजेगा कमेंट करके जै मातादी जरू लिखेगा जैसरी रादे लिखेगा तो जी ये सुबह में मैं बना रही हूं हल्वा और विधी मेरे पास मैं बनाना चाहिए, की एपने हाथों से यह बनाती हो, वैसे तो रोटी सबजी का लगाती हो, तो सुछ बनाया नहीं ऐसा, तो बस आज मन हुआ सूजी का हलुआ बना देती myself, तो बस, यह बना दो पीपा तेल जो है का है सरसों वाला पापा दे देते हैं तो वो ही गाउं गया है अंकित लेने के लिए तो अब पानी डाल देती हूँ तो मेरा हलुआ जो का इस टाइब से मैं बनाती हूँ सूजी का हलुआ तो आप लोग कैसे बनाते हैं कमेंट करके बताईएगा तो हलुआ सबका एक अलग अलग तरीका होता है और मौंग डाल हलुआ या फिर बेसन का हलुआ या सूजी का जोबी में बनाती हूँ ना तो मैं थोड़ी से कड़क ही भूनती हूँ थोड़ा लाल कर लेती हूँ अच्छे से सफेज सफेद मुझे अच्छा नहीं लगता तो मैं इलाइची डाल देती हूँ अब मतलब बनने पर आ गया है मेरा हलुआ तो सबसे पहले हरी वाली जो है इलाइची वो तो खीर हो या हलुआ हो तो डाली ही जाती है तो तीन चारे लाइची को मैंने अच्छे से कूट लिया और डाल दिया है हलवे में क्योंकि अब बन गया है और अब धीमी आच में थोड़ा सा भूनते रहेंगे हमारा जब हलुआ बनने को आ जाता है जितना हम उसको कड़क भूनते हैं तो जो हम घी डाला है हलुआ छोड़ने लग जाता है किसी भी चीज का आप हलुआ बनाओ तो यह एकदव मतलब परफेक्ट अंदजा है कि हाँ हलुआ बन चुका है कि अब घी चोड़ने लगा है तो बस अब घी चोड़ने लगा था हलुआ तो ड्राइफूड मैंने डाला है काजू और बादाम किसमिस नहीं खाते हैं बच्चे और गोला मुझे भी पसन नहीं है तो मैंने डालती हूँ बस मैंने काजू को और बादाम को ही थोड़ा सा कूट के डाल दिया है तो देख लेजिए अलवा रैडी हो गया है तो बताइएगा मुझे तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है और पहले अपने काना जी को लगा देते हैं भोग और जो भी बनता है तो भगवान जी के किरपा से बनता है और बस सबसे पहले काना जी को और ये दूद मैं उठा लेती हूँ दूद और मिस्री का सुबह जब पूजा खीती तब भोग लगाया था और इधर बन रहे घी क्योंकि मलाई हो रही थी कही दिन की तो फिर चला कर और तीन दो बार की मैंने जो मक्खन निकाला था वो खटा हो रहा था मैं डाइरेक्ट मलाई से घी नहीं निकालती हूँ मलाई को मतलब गरम करके जमा के और फिर सुबह में चला के मक्खन निकालके तम में घी बनाती हूँ आप लोग हमेशा याद रहना डाइरेक्ट मतलब खाली मलाई से सीधा निकालते हैं गी तो उसमें इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है और बस अब बना लेते हैं चायवाय बनाएंगे तो सबसे पहले अब मलाई को में देखो फ्रीज में रखने के वाद ना इतनी अच्छ यही आरा है थोड़ा ज़ादा ही तो यह 3 किलो दूद था और पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालते हैं क्योंके पानी ज़्यादा डालेंगे तो मलाई हमारी अच्छे से नहीं आएगी तो थोड़ा कम पानी डालके थोड़ा देर तक finns दूद उबाला जाए तो वाके मे इसमें मेरी पावर से डाई शुद्रा मलाई निकल जाती है एकी बार में और बस कटोरा भर गया था तो ये मैं देखा रही थी क्योंकि फूल खेले चुके हैं तो बहुत ही अच्छा लग रहा था क्योंकि सर्दियों में सारे पेड़े सुख गए और गर्मियों में सुख जाएंगे बताना इतने अच्छे से मतलब मैं पौदा को सीचती हूं और अच्छे से देख़ाल करती हूं तो फिर भी एक ही दो है बाकी तो सब सुख गए हैं और इधर टीवी देख रहे हैं बिधी अच्छे ने तो बिल्कुल मनाई कर दिया है मुझे काफी नहीं पीनी है तो नक्ष बनाएगा बनाना से एक अपने लिए केले रखे हुए हैं तो वो खुद से बना कर पी लेता है तो बस अपचीनी डाल ले थे और मैं जब आवाज को रिकॉर्ट कर रही थी न तो मुझे ने अकेले अच्छा नहीं लगता है साम को या सुभे भी मतलब किसी के साथ में बैठ करके न मुझे अच्छा लगता है पीना चाय कॉफी या फिर खाना खाएंगे तो भी हम अकेले तो बस अभी विद्धी के पापा है वो आज लेट जाएंगे और ये बिलोग है म हो गया है दुफैर का टाइम तो इस टाइप से हमारा लेंच होता है आप लोग सोच रहे होंगे तो बस सारी चीजे ना मैंने किचन से उठा कर रख लिए कमरे में तो हम खाते हैं नीचे बैठ कर फर्स बेखाना तो बस अभी वही कर रही थी और बिधी कर रही थी डिकॉर है कि ग्लास दूद्ध तो यह जादा कुछ नहीं है सलाद है और मैंने बनाई थी डाल टेश्टी वाली और चावल रोटी और बनाया था लसी तो देख लिए यह है चावल और यह बनाई थी मैंने डाल तो डाल तो बहुत इच्छी बनी थी और देखने में भी इतनी टेश्टी होटल वाली डाल लग रही थी और सलाद वगेरा काट लिया लसी तो आजाईए आप लोग भी इस टाइफ से इसमें है चटनी इस टाइफ से हमारा दुफैर का खाना होता है इसमें है रोटी तो बस यही था दोस्तो दुफैर थक का जो बिलॉग था मेरा तो मिलते हैं अगली बीडियो में तब तक के लिए रादे रादे जैसरी रादे जैसरी किष्णा बाई बाई